आप जतना चाहें उतना कैश घर पर रख सकते हैं, बस एक नियम जो याद रखना है, वो ये है कि आपके पास एक एक पाई का हिसाब होना चाहिए, कि आपके कमाई का स्तुरोथ क्या है, और आपने टैक्स चुकाया है या नहीं। देश में टैक्स चुरी या काले धन जैसी समस्याओं को दूर करने के लिए, कैश पजेशन और ट्रांजेक्शन पर बहुत से नियाम है, एक बेसिक से सवाल है कि क्या घर पर कितना कैश रख सकते हैं, इस पर भी कोई लिमिट होती है, घर पर कैश रखना दो चीजों बरनर भ में ही कैश रख सकते हैं, आपको कुई भी नियम एक लिमिट के अंदर ही कैश रखने को बाद नहीं करता, अगर आप सक्षम हैं तो आप जितना चाहें, उतना कैश घर पर रख सकते हैं, बस एक नियम जो याद रखना है वो ये है, कि आपके पास एक पाई का हिसाब होना चाहिए, कि आपकी कमाई का स्रोत क्या है और आपने टेक्स चुकाया है या नहीं, इंकम टेक्स के नियम के मताबिक आप घर पर किसी भी अमाउंट में कैश रख सकते हैं, बस अगर किसी भी वज़े से जांच एजिंसी के पकड़ में आते हैं तो आपको इसका सोर्स लेकिन कैश लेन देन पर होती है लेमिट, ये जानना बहुत जरूरी है, कि इंद्रिय प्रितक्ष करबोड के नियम के अनुसार एक बार में पचास हजार रुपए से उपर के कैश डिपॉजिट या विद्रॉल पर आपको पैन कार्ट दिखाना होता है, एक साल में 20 लाग से जादा कैश डिपॉजिट करता है, तो उसे पैन और आधार कार्ट दिखाना होगा, नहीं दिखाने पर 20 लाग तक का जरुबाना लग सकता है, दो करोर से जादा कैश बैंक से निकालने पर टीडियस भरना होगा, साल में 20 लाग से जादा के कैश ट्रांजेक्शन पर जर कुछ भी खरीदने के लिए 2 लाग से जादा कैश में पेमेंट नहीं कर सकते हैं, करना है तो यहां भी पैन और आधार दिखाना होगा, क्रेडिट डेबिट कार्ट से एक बार में 1 लाग रुपे से ओपर का ट्रांजेक्शन करने पर जाच हो सकती है, किसे रिश्टदार से एक दिन में 2 लाग से जादा का अमाउंट कैश के जरीए नहीं ले सकते हैं, यह काम फिर बैंक से करना होगा, आप किसी और से 20,000 से ओपर कैश में लोन भी नहीं ले सकते हैं, आप 2,000 से जादा डोनेशन भी कैश में नहीं कर सकते हैं, नेशनल देस्क, न्यूसलाइफ, विहार